सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रियलमी की तरफ से एक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल Realme Narzo 20 Pro, जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। इसकी कीमत है दोस्तों पंद्रह हज़ार। इस वीडियो के अंदर मैं इस मोबाइल की Unboxing करके आपको बताऊंगा इस मोबाइल में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं, आपको ये मोबाइल खरीदना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं पंद्रह हज़ार में इसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें आपको अंदर की तरफ रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक दिया गया है कवर, जिसकी क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जो मेरे पास है ब्लैक टाइप के कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की डेटा केबल इसके साथ आपको दी गई है। और ये एक टाइप सी केबल है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में काफ़ी हैवी चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। अब दोस्तों सबसे अच्छी चीज़ ये है, इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक पैंसठ वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर तो इसके साथ आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। इतना फास्ट चार्जर तो आपको इस रेंज में किसी भी मोबाइल के अंदर देखने को नहीं मिलता। तो दोस्तों ये सारा सामान आपको मिलता है Realme Narzo 20 Pro के साथ पंद्रह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल जाते हैं। टाइप सी केबल भी है, कवर भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और चार्जर तो बिल्कुल बेस्ट दिया गया है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इस मोबाइल के अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी मिलती है प्लास्टिक की टाइप की, तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम इस मोबाइल के बैक पैनल पर आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर ग्लास डिज़ाइन होता गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ तो काफ़ी अच्छा रहता। तो दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी है इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलती है। बाकी लुक वाइज डिज़ाइन इसका काफ़ी ज़्यादा शाइनी है। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। नीचे की तरफ आपको लेफ्ट साइड पर लिखा हुआ मिल जाता है नार्जो डिज़ाइन बाय रियलमी। तो दोस्तों डिज़ाइन जो है इस मोबाइल का लुक वाइज तो काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी एवरेज ही है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो पीछे की तरफ इसमें आपको चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से एवरेज ही दी गई है। कैमरे में मुझे ये मोबाइल नॉर्मल ही लगा। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इस मोबाइल का डिज़ाइन कैसा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लुक वाइज इसका डिज़ाइन मुझे काफ़ी पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.5 इंचज़ का, तकरीबन साढ़े छः इंच की इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिल जाती है। तो डिस्प्ले साइज़ तो काफ़ी अच्छा है और इसके अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है, तो ये चीज़ भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वैसे अगर एमोलेड डिस्प्ले होती तो काफ़ी अच्छा रहता, फिर भी एक्चुअल में डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं।
यूज़र इंटरफेस के अंदर मुझे ये मोबाइल नॉर्मल ही लगा। बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features इसके देखने में आपको कैसे लग रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक अच्छी चीज़ ये है, इसके डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, तो जब आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस मोबाइल के अंदर। अब इस मोबाइल की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन दिया गया है पंच होल कैमरे वाला, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर, तो डिस्प्ले का डिज़ाइन तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। एजिस बेजल्स भी काफ़ी कम दिए गए हैं। और दोस्तों अगर आप कलर्स देखेंगे, डिस्प्ले की ब्राइटनेस देखेंगे तो वो भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है। इसी के साथ इसके अंदर आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो ये चीज़ इसमें काफ़ी अच्छी है। डिस्प्ले को लेकर ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। साइड से इसका डिज़ाइन आपको कर्व्ड दिया गया है, तो ग्रिप करने में ये मोबाइल काफ़ी अच्छा लगता है। बीच में आपको कुछ इस तरीके से शेड दिया गया है। दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को आपको सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ यह है इसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये खूबी इसके अंदर आपको मिल जाती है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। टाइप सी पोर्ट मिल जाता है इसके अंदर। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर का बटन, जिसके अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है। इसमें आपको बैक पैनल पे नहीं मिलता, साइड में दिया गया है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ आपको कुछ नहीं दिया गया। अब दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है, ये चीज़ इसमें काफ़ी अच्छी है। और पंद्रह हज़ार में इसके अंदर आपको मिलती है छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज इसकी कीमत के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इस मोबाइल में आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर वैसे ये मोबाइल मुझे नॉर्मल ही लगा, इससे और ज़्यादा अच्छी बैटरीज आपको देखने को मिल जाती हैं इस रेंज में दूसरे स्मार्टफोन्स के अंदर। बाकी दोस्तों सबसे बड़ी खूबी यही है कि बैटरी तो इसके अंदर आपको एवरेज मिलती है, लेकिन फास्ट चार्जर बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिया गया है, जो दूसरे मोबाइल्स में आपको देखने को नहीं मिलता इस रेंज के अंदर। तो ये चीज़ इसके अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी है। पैंतालीस मिनट के आसपास इसकी बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी, तो चार्जिंग टाइम इसका बहुत ही ज़्यादा कम है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपके लिए परफॉर्मेंस भी बहुत मैटर करती है, तो इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ के अंदर भी इसमें आपको बहुत बढ़िया ही परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। प्रोसेसर को लेकर ये मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है Realme Narzo 20 Pro में पंद्रह हज़ार में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इस मोबाइल को लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले यही करता है कि आपको रियलमी पे भरोसा है या फिर नहीं। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इस मोबाइल में कैसी है कैसी नहीं। तो दोस्तों देखिए अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप प्रोसेसर के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, आपके लिए प्रोसेसर बहुत ज़्यादा मैटर करता है, परफॉर्मेंस आपको अच्छी चाहिए, तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत अच्छा दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो वैसे तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है, लेकिन अगर आपके लिए डिस्प्ले की क्वालिटी ही सबसे ज़्यादा मैटर करती है तो इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले तो नहीं मिलती, जो आपको दूसरे स्मार्टफोन्स में देखने को मिल जाती है इस रेंज के अंदर। तो अगर आपको डिस्प्ले की वजह से ही मोबाइल लेना है तो इससे और ज़्यादा अच्छे स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल जाते हैं इस रेंज में, जिसके अंदर आपको इस मोबाइल से ज़्यादा अच्छी डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले के अंदर ये मोबाइल मुझे एवरेज लगा। बाकी दोस्तों डिस्प्ले का डिज़ाइन और 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट ये इसकी डिस्प्ले की काफ़ी अच्छी खूबी है। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी खूबी यही है, फास्ट चार्जर आपको पैंसठ वाट का मिल जाता है, जो इस रेंज में आपको देखने को नहीं मिलता किसी और स्मार्टफोन के अंदर। तो दोस्तों ये चीज़ तो इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। अगर आपके लिए बैटरी ही ज़्यादा मैटर करती है तो बैटरी बैकअप तो इसमें आपको एवरेज ही मिलता है, लेकिन चार्जर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अगर आपके लिए बैटरी मैटर करती है। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरे को लेकर ये मोबाइल मुझे एवरेज ही लगा। खुद रियलमी के स्मार्टफोन्स में आपको इस मोबाइल से और ज़्यादा अच्छे कैमरे के फ़ोन देखने को मिल जाते हैं इस रेंज में। तो अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो आप कोई और सा स्मार्टफोन भी देख सकते हैं रियलमी के अंदर ही, इस रेंज में आपको देखने को मिल जाते हैं, इससे कई ज़्यादा अच्छे हैं। आखिर में अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, आपको क्वालिटी ज़्यादा अच्छी चाहिए डिज़ाइन की, तो इसके अंदर आपको वो एवरेज ही मिल जाती है, प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, बाकी लुक वाइज डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आप ये मोबाइल खरीदते हैं तो बिना कवर के बिल्कुल भी यूज़ मत करिएगा, वरना इस पर स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाएंगे। अगर ग्लास डिज़ाइन होता गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ तो बहुत अच्छा रहता। तो इस मोबाइल में दो खूबियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। अगर आपके लिए दो चीज़ें मैटर करती हैं तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक तो काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर और दूसरा फास्ट चार्जर। अगर आपके लिए दो चीज़ें मैटर करती हैं तो ये मोबाइल आपके लिए बिल्कुल बेस्ट है। बाकी दोस्तों तीन चीज़ें तो मुझे इस मोबाइल की एवरेज ही लगी। डिज़ाइन की क्वालिटी एवरेज दी गई है, दूसरा कैमरा मुझे इसका एवरेज लगा, और तीसरा अगर एमोलेड डिस्प्ले होती तो बहुत अच्छा रहता। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं Realme Narzo 20 Pro में। देखिए परफेक्ट तो आपको कोई सा भी मोबाइल नहीं मिलता, हर स्मार्टफोन के अंदर आपको कुछ ना कुछ तो कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ता है। बाकी अगर आपको प्रोसेसर और फास्ट चार्जर अच्छा चाहिए, आपको बैटरी अच्छी चाहिए, तो ये मोबाइल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, आप ये मोबाइल ले सकते हैं। मुझे दोस्तों फिर भी रेट के हिसाब से ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि फास्ट चार्जर बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिया गया है, जो इस रेंज में किसी के साथ नहीं मिलता। इस वजह से ये मोबाइल मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको ये मोबाइल कैसा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।